बरेली में साधी की दो हफते पहले रिष्टदारी में दावत दे कर लोट रहे सिक्षक और उसका फुफेरा भाई शड़क हाथसे का सिकार हो गए फते गंज पस्चिमी में उनकी बाईक में अग्यात वहां ने टक्कर मार दी हाथसे में दोनों की मौत हो गई घर की खुशियां मातम में बदल गई पुलिस ने दोनों भाईयों के सवों को पोस्ट माटम के लिए भेज दिया अली गंज थाना चेत्र के ग्यानी निवासी 29 वर्सिये संदीप रूम सिंग साही के लालपुर प्रात्मिक विध्याला में शिक्षक थे उनके साधी रामपुर के मिलक बिलासपुर से तै हुई थी साधी 9 दिसंबर को होनी थी घर में तयारियों चल रही थी वो सनिवार को अपने फुफेरे भाई साही के कुल्छा निवासी 20 वर्सिये प्रीतम पुत्र हरसरूप के साथ सीबी गंज मीर गंज में दावत देकर साही लोट रहे थे देर रात फते गंज पस्चिमी छेत्र में माधवपूर रेलवे क्रोसिंग के पास एक अज्यात वहन ने उनकी बाईक में टक्कर मार दी हाथसे में संदीप की मौके पर ही मौत हो गई जबकि प्रीतम गंभीर रूप से घायल हो गया इसे अपके घर का कोई गती ऐसे से गड़ें पड़ा है अस्पताल बेज रहे हैं कि दिवनाइक इस्पताल लाए संदीप की मौके साथ एक पीटम थे वो जो है अस्पताल में कुछ साहां से लेते हुए आए उसके बाद वो भी सुबह के टाइम आज खतब हुए दो लोग संदीप की 9 दिसमबर की साधी थी बर्तबान में एक साई जुनका के पास लाल प्रोगाम पड़ता उसमें साहिक अध्यातर की पत्कित पहना था किस काम सब्सक्राइब की दावत बाग में जी